नमस्कार साथियों, दिल्ली के जीबी पंत अस्पताल में एक प्राइवेट आया के रूप में काम कर रही दलित महिला के साथ गैंगरेप होना बहुत ही दुखद घटना है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा स्वाति मालीवाल पर सवाल खड़े होते हैं। रोज अपनी पीठ थपथपाने और दूसरों के खिलाफ जहर उगलने वाली नेताओं के मुँह से एक इस घटना पर कोई शब्द नहीं निकल पा रहे हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मुख्य जो अभियुक्त है उसका नाम शाकिर है और आम आदमी पार्टी मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति से ऊपर उठकर कुछ करना ही नहीं चाहती है। उस दलित महिला के साथ इतनी दरिंदगी हुई कि उसके प्राइवेट पा, पार्ट में रोड डाल दी गई। महिला के सिर पर चोटों के निशान हैं, उसके दांत तोड़ दिए गए। निर्भया की तरह ही इस महिला से दरिंदगी के कारण उसकी सात मई को मौत हो गई। 40 साल की महिला यमुना पार की रहने वाली है और पिछले साल उसके पति की कैंसर से उसी अस्पताल में मृत्यु हो गई। वो महिला अपने दो बच्चों का पेट भरने के लिए उसी पंत अस्पताल में आया के रूप में काम करती थी और अपने बच्चों का पेट पाल रही थी, लेकिन अब वो बच्चे अनाथ हो गए हैं। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा स्वाति मालीवाल अपनी उदार नीति लोगों को दिखाती हैं, लेकिन इस घटना पर एक शब्द नहीं बोलती हैं। अभी तक चुप्पी साधे हुए हैं। स्वाति मालीवाल जी सिर्फ मीडिया फुटेज पाने के लिए आम आदमी पार्टी की कार्यकर्ता के रूप में काम करती हैं, क्योंकि आज जो महिला आयोग है उसमें उनके पूरे दफ्तर में सिर्फ आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता ही मिलते हैं। जो अस्पताल का प्रशासन है उन्होंने कई बार अरविंद केजरीवाल जी को चिट्ठी भी लिखी है कि यहाँ की सिक्योरिटी, यहाँ पर कैमरे लगाए जाएँ, लेकिन अरविंद केजरीवाल जी को फुर्सत नहीं है अपने राजमहल से, अपने शीश महल से कि अस्पतालों का भी ध्यान रखा जाए। और जो इनके स्वास्थ्य मंत्री बने हैं सौरभ भारद्वाज जी, उनको भी फुर्सत नहीं है पीसी करने से कि इस तरह की घटनाओं पर भी ध्यान दिया जाए। मैं आप पार्टी से आग्रह करती हूं कि इस महिला के घर के सदस्यों को कोई सरकारी नौकरी दी जाए और इसकी आर्थिक रूप से मदद भी की जाए, जिससे कि जो अनाथ बच्चे हैं उनका लालन पोषण हो सके। धन्यवाद।
और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।